का स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे कृष्ण भक्त कवि रसखान के बारे में और उनके सवैये और उनका हम भावार्थ पढ़ेंगे। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि रसखान किस परंपरा के कवि हैं, किस काल के कवि हैं, उनके कृतित्व के बारे में, उनके व्यक्तित्व के बारे में थोड़ा उस पर हम चर्चा करते हैं। हिंदी कृष्ण भक्ति काव्य धारा में कृष्ण भक्त कवि रसखान का एक महत्वपूर्ण स्थान है। रसखान स्वच्छंद भावधारा के कवि थे और वे वल्लभाचार्य के पुत्र विठ्ठलदास की शिष्य परंपरा में माने जाते हैं। यानी हम रसखान को किसी काव्य धारा के अंतर्गत नहीं रख सकते। मुसलमान थे, मूलतः वो मुसलमान थे और मूल नाम उनका सैयद इब्राहिम था और मुसलमान होते हुए भी उन पर सांप्रदायिक संकीर्णता कभी हावी नहीं हुई। लौकिक और अलौकिक प्रेम ही रसखान की काव्य का मूल आधार है। और ऐसा लगता है कि रसखान के जीवन में लौकिक प्रेम का सूत्रपात हुआ हो तो उदात्तीकृत होकर राधा कृष्ण के प्रेम में परिवर्तित हो गया। यही कारण है कि रसखान की भक्ति माधुर्य भाव की है, क्योंकि रसखान का पहले जो प्रेम था वह लौकिक था और लौकिक में बाद में वह प्रेम उनका अलौकिक में परिवर्तित हो गया और राधा कृष्ण के प्रेम में परिवर्तित हो गया और इसी कारण उनकी रसखान की जो भक्ति है वह माधुर्य भाव की कही जाती है। रसखान के रसखान ने प्रेमा प्रेम से आसक्त होकर परिपूर्ण मुक्तक काव्य की रचना की थी और उनके पद एक भावुक कवि की प्रेम भक्ति से आप्लावित है। और रसखान की जब हम रचनाओं की बात करते हैं तो उनकी तीन रचनाएं महत्वपूर्ण हैं, सुजान रसखान, प्रेम वाटिका और दान लीला। ये तीनों रचनाएं प्रामाणिक मानी जाती है, किंतु इनके अतिरिक्त भी रसखान के पद और दोहे भी मिलते हैं। रसखान के जो ग्रंथ प्रकाशित हुए हैं उनमें कविता है, सवैये भी हैं, दोहे भी उपलब्ध हैं और रसखान की कविता आवेग युक्त प्रेम और माधुर्य भाव की कविता है और उनके पद गायकों के लिए और भक्तों के लिए आदर्श सामग्री प्रस्तुत करते हैं। यानी उनके जो कविता, उनके जो सवैये हैं वे गेय हैं। और रसखान के काव्य की भाषा अगर हम देखी जाएँ तो उनकी भाषा शुद्ध रूप से ब्रिज भाषा है और भाषा बहुत ही मधुर और प्रवाहमयी है जो अन्य कवियों में हमें नहीं देखने को मिलती। यानी जैसी मधुर और प्रवाहमयी भाषा का प्रयोग रसखान ने किया है, अन्यतर कवियों में भाषा देखने को नहीं मिलती। और रसखान को रस की खान क्यों कहा जाता है कि रसखान वास्तव में रस की खान ही है, क्योंकि उनके काव्य में प्रेम, भक्ति और श्रृंगार तीनों की अजस्र धारा प्रवाहित हुई है। प्रेम भी उनकी कवित्व और सवैये में देखने को मिलता है, भक्ति भी और श्रृंगार तीनों तीनों का समन्वय है। इसलिए हम कह सकते हैं कि उनके प्रत्येक सवैये में, प्रत्येक कवित में, कवित के के पंक्ति में और पंक्ति के हर एक शब्द में रस टपकता है, इसलिए रस खान को रस की खान कहा जाता है। और उनके कवित्व और सवैये जैसे भावावेश में लिखे गए इसलिए वे अत्यंत सरल भी हैं और उनमें रसखान का निश्चल हृदय उमड़ पड़ता है। और कविता को उन्होंने कविता की दृष्टि से यानी अलंकार अनायास आ गया है और मूलतः रसखान रस उद्रेक के कवि हैं। अब हम ये पढ़ेंगे कि रसखान के जो सवैये हैं उनका भावार्थ अपने जो पाठ्य पुस्तक के अंतर्गत है उनका भावार्थ पढ़ेंगे। उनका पहला सवैया यह है कि या लकुटी अरु कामरिया पर राज तीहूँ पुर को तजी डारो, आठाऊँ श्री नव निधि को सुख नंद की धेनु चराए बिसारो, रसखान कबो इन आंखिन सो बरज के बन बाग तड़ाग निहारो, कोटिक ए कुल कल धोत के हम करील की गुंजन ऊपर वारो। यानी रसखान ने यहाँ प्रत्येक स्थिति में सदैव सदैव श्री कृष्ण का सानिध्य चाहा है। वह नहीं, वे श्री कृष्ण को छोड़कर उनके प्रेम में इतने डूब गए हैं कि वे एक पल भी उनसे दूर रहना नहीं चाहते। उनकी हर एक वस्तु से सदैव और सदैव वे सानिध्य चाहते हैं। यानी रसखान कहते हैं या लकुटी अरु कामरिया पर राजती पुर को तजी डारो। वो कहते हैं कि अगर मुझे नंद बाबा की गाय चराने वाले ग्वालों की अगर लकड़ी और कंबल मिल जाए तो मैं उनके लिए तीनों लोकों के सुखों को भी त्यागने के लिए तैयार हूँ। आगे वो कहते हैं कि आठों श्री नवनिधि को सुख नंद की धेनु चराए बिसारो। वो कहते हैं कि अगर मुझे नंद बाबा की गाय चराने का सौभाग्य मिल जाए तो मैं आठों सिद्धि और नौ निधियों के सुखों को भी त्यागने के लिए तैयार हूँ। रसखान आगे कहते हैं कि रसखान कबो इन आंखिन सो। रसखान आगे कहते हैं कि रसखान कबो इन आंखिन सो ब्रज के बन बाग तड़ाग निहारो। रसखान कहते हैं कि मैं अपनी इन्हीं आंखों से ब्रज के वन हैं, उनके उद्यान बाग हैं और उनके तालाबों को सदैव और सदैव निहारना चाहता हूँ। अर्थात वो ये कहना चाहते हैं कि सदैव सदैव मैं ब्रज प्रदेश के अंतर अंदर ही निवास करना चाहता हूँ। फिर आगे कहते हैं कोटिक हूँ कल धोत के दहम करील की कुंचन ऊपर वारो। अगर रसखान रसखान ये कहते हैं अगर मुझे ब्रज प्रदेश की कंटीली झाड़ियों में भी भ्रमण करने का, घूमने का, वहाँ निवास करने का अगर सौभाग्य मिल जाए तो मैं करोड़ों चांदी के महलों के सुखों को भी त्यागने के लिए तैयार हूँ। रसखान यहाँ यह कहना चाहते हैं कि मैं प्रत्येक हर एक हर स्थिति में श्री कृष्ण से जुड़ी हुई जो सारी वस्तुएं हैं, उन्हीं का प्रदेश है, जो उनकी गायें हैं, जो ग्वाले हैं, यानी हर एक परिस्थिति में उन्हीं का सानिध्य चाहता हूँ। यहाँ कृष्ण की हमें माधुर्य भाव की भक्ति दिखाई देती है और वे श्री कृष्ण के प्रति उनका अनन्य प्रेम भाव प्रकट हुआ। अगला सवैया हम देखते हैं।
अगला सवैया इस प्रकार है, धूल भरी अति शोभित श्यामजू तेसी बनी सुर सुंदर चोटी, खेलत खात फिरी अंगना पग पेंजनी बाजत पीच पीरी कछोटी, वा छवि को रसखान विलोकत वारत काम कला निधि कोटि, काग के भाग कहाँ कहिए हरि हाथ सो ले गयो माखन रोटी। इसमें भगवान श्री कृष्ण के बाल सुलभ चेष्टाओं का, उनके बाल स्वरूप का बड़ा ही सुंदर चित्रण किया है। हम कह सकते हैं इसमें वात्सल्य प्रेम हमें दिखाई जाता है, वात्सल्य रस दिखाया जाता है। और रसखान ये कहते हैं कि धूल भरी अतिशोभित श्यामजो तेसी बनी सुंदर चोटी, यहाँ श्री कृष्ण के बाल स्वरूप का चित्रण किया है। रसखान कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण धूल भरी अतिशोभित, यानी उनका पूरा का पूरा शरीर मिट्टी से धूल से सना हुआ है और वे बड़ी ही सुंदर लग रहे हैं। तेसी बनी सिर सुंदर चोटी, और उनके ऊपर सिर पर मोर पांख लगकर बड़ी ही सुंदर चोटी बनी हुई है और उनका पूरा का पूरा शरीर धूल धूसरित यानी मिट्टी से सना हुआ है। और वे इस समय बड़े ही सुशोभित, इस परिस्थिति में बड़े ही, इस स्थिति में बड़े ही सुंदर लग रहे हैं। खेलत खात फिरी अंगना पग पेंजनी पग पेंजनिया कटी पीर कछोटी, यानी वे ये कहते हैं खेलत खात फिरी अंगना, वे आंगन में अपने धुल धूसरी शरीर से मिट्टी से सने हुए शरीर को ले लेकर उनके बस मस्तक सर के ऊपर सुंदर चोटी बनी हुई है और आंगन में इधर उधर घूम रहे हैं। खेलत खात फिरी अंगना, यानी कुछ न कुछ साथ में खा भी रहे हैं वे, यानी हाथ में माखन माखन रोटी ले रखी है, वह उसे खा रहे हैं और आंगन में खेलते हुए इधर उधर घूम रहे फिर रहे हैं। पग पेंजनी बाजे, जब वे इधर उधर आंगन में घूमते हैं तो उनके पैरों में जो घुंघरू हैं, पायल हैं, वो बजती है। कटी पीरी कचोटी, और उन्होंने पीताम्बर यानी पीले वस्त्र पीली धोती धारण पहन रखी है, धारण कर रखी है। रसखान आगे कहते हैं वा छवि को रसखान विलोकत वारत काम कला निधि कोटि। रसखान कहते हैं कि भगवान श्री कृष्ण की उस छवि को देखने के लिए मैं कामदेव की करोड़ों कलाओं को भी त्यागने के लिए तैयार हूँ। यानी वो यह कहते हैं कि श्री कृष्ण की वह छवि कामदेव की उनकी सोलह कलाओं से यानी उनकी करोड़ों कलाओं से भी अधिक सुंदर है, अधिक शोभायमान है। फिर आगे रसखान कहते हैं कि काग के बाग कहाँ कहिए हरि, हाथ सो ले गयो माखन रोटी। फिर आगे रसखान कहते हैं कि एक सखी, वहीं एक सखी दूसरी सखी से कहती है कि उन्हें कौवे से ईर्ष्या हो जाती है। एक सखी वो कहती काग के बाग कहाँ कहिए हरि हाथ सो लगे हो माखन रोटी। एक सखी दूसरी सखी ते कहती है कि हमसे तो अच्छा वह कौवा है, वह कौवा हमसे तो ज़्यादा भाग्यशाली है, क्योंकि वह श्री कृष्ण के हाथ से माखन और रोटी झपट्टा मारकर छीन कर ले जाता है। अर्थात कम से कम उस कौवे को श्री कृष्ण के हाथों से माखन रोटी खाने का सौभाग्य तो मिला। सवैये में कृष्ण के बाल सुलभ चेष्टाओं, उनके बाल स्वरूप का बड़ा ही सुंदर चित्रण रसखान ने किया है।
कल हम इसके आगे के दो सवैये और पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप बार बार इस वीडियो को देखते रहिए और अपने जो भी प्रश्न है वो कमेंट बॉक्स में आप डालते रहे रहिए। धन्यवाद।